जनपद शामली के कांदला थाना छेतर के गाउं इसोपुर टील के पास खंबे से बाइक टकराने से एक युवक की दर्दनाक मौत हो गई गटना के बाद परिजन मौक्या पर पहुँचे वहीं गटना के सूचना मिलते ही पुलिस ने आगे की कांदला थाना छेतर के गाउं इसोपुर टील में सड़का हादसा हुआ है जहां एक युवक की बाइक बिजली के खंबे से टकरा गई जिससे एक युवक की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई है मिरतक युवक का नाम अभिशेक बताय जा रहा है जो जनपद शामली के गाउं कंजर हेडी का निवासी है मिली जानकारी के अनुसार मिरतक युवक अभिशेक अपनी बाइक पर सवार होकर गाउं इसोपुर टील में अपनी बुआ के वहां जा रहा था लेकिन रिश्टदारी में पहुँचने से पहले ही रास्ते में सड़क हाद्सा हो गया जहां युवक की दर्दनाक मौत हो गई गरामिडों की सूचना पर पुलिस ने शोग को कबजे में लेकर आगे की कारवाही में चुट गई वही मिर्दक युवक के पर जनों ने युवक के शोग का पीम कराने से इंकार कर दिया है निव्जनाइल लाट प्यूवी के लिए सुनील राणा की रिपॉर्ट यह थाट पहुचान ने ही आपको क्या पता लगाता हमको फून पपता लगया कि इसका अक्सिड़ंट हो गया लेकिन यह नी मॉलूम यह बालुम था अफ यह पुजरचिके यह कैसे हुआ हमको तया सिर्फ यह पता लगया कि इनका सिट अगया और अपस्ट फूराजो कु कराएन से ही इधर आये खागलगों पागलत कोटवाली में झाल माझा आपकी क्या लगए है यह अमेरे स्वियदियर कभडे याजी आपकी से लगए हैं अभी शेयक है वह लुड़ का क्लाए है, मोशंपड़ कहा द्याए है कन्जरेडी ना कोंगों जापड़ देने ? थाना बाबरी क्या नाम दुवारा अली सेर क्या मामला ऐस पताल आई है यह कहीं कंजा रेडी से आयता लड़का रिष्टेदारी में रिष्टेदारी तक यह पोचा नहीं राश्ते में पता नहीं क्या हुआ इसका किसी खंबे से ठकरा आया है किसी चीज को बचाने के लिए क के खंब पार क्या हुआ है इसका कि फिल पाहिए इसका कि टूप अश्पाताल में बोड़ी करे यह कैसे आई अस्पताल में गाड़ी केसे आई इसपताल में काड़ी मा आई जी पुलिस पहुंची थी महाँ पे आच ऑच तो यह बाईक सवा बादों पटे से घ्या इंग त झाल